स्टार्ट करें क्लास। क्वेश्चन नंबर 54 पे आइए। क्वेश्चन नंबर 54 आपके मॉड्यूल का क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन नंबर 18 है, इलस्ट्रेशन नंबर 18, ठीक है। क्वेश्चन का साइज दिख रहा होगा आपको। ये क्वेश्चन हम नहीं करेंगे, उसकी, उसकी <laughs> वजह मैं बता रहा हूँ। क्या लिखा है, 14% डिबेंचर 30,000 दिख रहा है आपको।
हम्म, हम्म।
तो मेरे पास बोर्ड में वो वाला क्वेश्चन नहीं है, पर ये वाला है, तो आप समझ गए हो ना। वहाँ यहाँ कितना है 60, उधर कितना है 30, इधर कितना है 20, इधर कितना है 10। तो क्वेश्चन नंबर 54 होमवर्क, बट इस क्वेश्चन के बिना ये नहीं होने वाला, ठीक है। बड़ा क्वेश्चन है और हमको कभी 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 लगा था कि ये एग्जाम में नहीं पूछेगा, पर पूछ लिया है इस अटेम्प्ट से पहले वाले अटेम्प्ट में 10 नंबर का क्वेश्चन। ध्यान से करना पड़ेगा क्वेश्चन। लिखा Indian limited, question number 46 बना रहे हैं हम लोग। लिखा Indian limited has the following capital structure which is considered to be optimum, मतलब बेस्ट, ऑप्टिमम को हम बेस्ट ही बोलते हैं कि भाई कैपिटल स्ट्रक्चर ये है और आगे जब भी हमें पैसों की ज़रूरत पड़ेगी इसी रेशो में काम करेंगे। एक बार रेशो निकाल सकते हो, wait wait wait, debenture total मिलाकर हमारा कितना है 4,80,000, तो 60,000 डिवाइडेड बाय चार लाख अस्सी,
Zero point one.
Sir इसका वेट है point one two five,
Point zero four one.
Zero four one six, point eight three three. तो इसी रेशो में हम आगे भी जब भी पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, मान लो हमको 10 लाख की ज़रूरत है और पूछेगा बताओ डिबेंचर से कितना, बता सकते हो, बता सकते हो ना, 10 लाख की ज़रूरत है, बताओ डिबेंचर से कितना व्यवस्था करोगे, 1,25,000। घुमा के पूछूँ, घुमा कर पूछूँ, अगर मैं डिबेंचर से 1,25,000 ले रहा हूँ, मतलब टोटल प्रोजेक्ट में कितना लगाने वाला हूँ? आराम से, मैंने यही कहा था, अब उल्टा पूछ रहा हूँ, समझ गए हो ना। अगर मैं कहता हूँ मुझे <laughs> 10 लाख ही आएगा, अगर 10 लाख मैं प्रोजेक्ट में लगा रहा हूँ तो डिबेंचर से कितना लूँगा, 1.25। अब मैं घुमा के पूछ सकता हूँ कि यार मैं 1.25 किससे ले रहा हूँ, डिबेंचर से, तो बताओ प्रोजेक्ट में कितना लगाना, 10 लाख।
चलो दस लाख। आगे बढ़ा, the company share has a market price forty seven point two zero. ये क्या हो गया? मार्केट प्राइस शब्द लिखा मतलब P zero. Next year, next year से समझ में डी वन कितना? 2020 ईपीएस, जितना हम 2020 का ईपीएस होगा ना उसका 50% हम डिविडेंड देंगे। काश ईपीएस पता लग जाए। अच्छा नीचे दिया, ठीक। और यूनिफॉर्म ट्रेंड ऑफ ईपीएस, इसका मतलब क्या बोल रहा है? यही ट्रेंड चल रहा है किसमें? डिविडेंड में, ईपीएस में, ईपीएस में। और ईपीएस का 50% डिविडेंड देते हैं, तो क्या डिविडेंड में भी वही ट्रेंड चल रहा है? मतलब ग्रोथ हो रहा है डिविडेंड में। क्या ईपीएस में भी बढ़ रहा है? कितने परसेंट से? परसेंटेज परसेंट पढ़ो अच्छे से। क्या ईपीएस बढ़ रहा है? दो रुपए का दस परसेंट किया तो कितना आ गया? दो रुपए बीस पैसे। अब दो रुपए बीस पैसे में और दस परसेंट बढ़ाओ तो ग्रोथ कितने परसेंट का है? कंपनी इश्यू न्यू डिबेंचर्स। अच्छा मुझे डिविडेंड बता सकते हो कि 2020 का जो ईपीएस होगा उसका 50% डिविडेंड टू पॉइंट, इसका नाम क्या बोलूं? डी वन। क्या मुझे डी वन मिल गया? हाँ। क्या मुझे पी जीरो मिल गया? हाँ। क्या ग्रोथ रेट पता किया जा सकता है? हाँ, टेन परसेंट। आगे लिखा है the company issue new debentures. New debenture जो इश्यू करेगी उसका कूपन कितना है? सोलह परसेंट। और करंट मार्केट प्राइस कितना है? 96। प्रेफरेंस शेयर्स अठारह रुपये पचास पैसे और डिविडेंड कितना है? दो रुपये बाईस पैसे, ठीक है। और कंपनी का टैक्स रेट कितना है? थर्टी परसेंट। सबसे पहले नंबर पे मांगा है आफ्टर टैक्स। सबसे पहले क्या मांगा है? केडी। और क्या मांगा है? इसमें तो टैक्स का कोई चक्कर नहीं है। और क्या मांगा है? के निकाले। केई के साथ ब्रैकेट में कुछ लिखा है, मतलब फ्लोटेशन कॉस्ट माइनस नहीं होगा। अब फ्लोटेशन कॉस्ट नहीं, वाह तो लॉटरी लग गई फिर तो। चलो काम करते हैं। नहीं मैं ये आपको इतना बड़ा क्वेश्चन साइज दिख रहा है, हम ऐसे ओरल नहीं कर सकते, इसको बनाकर करना पड़ेगा। बाकी के ही फिफ्टीन परसेंट करेक्ट आंसर।
आ, एक सेकंड रुक जाओगे। एक लाख साठ हजार का इंटू टू करो, कितना आ रहा है? इसको तीन बीस, तीन बीस करो बुक में, इस प्रिंट है, उन्होंने टोटल वाला कर दिया। अब वेट फिर से निकल सकता है क्या? ये कितना आ गया डिबेंचर? ठीक है, point zero five, point eight zero. अब ठीक है, मुझे लगा था कि कहीं ना कहीं मेरे टाइपिस्ट ने गड़बड़ की। खैर इससे कोई मतलब नहीं, हमको तो क्या निकालना है, के डी, के ई पहले, पहले के ई मांगा था क्या? हाँ, तो जो निकालेंगे तो पॉइंट नंबर ए कर रहे हैं हम लोग। कॉस्ट ऑफ डेट, हाँ फॉर्मूला कौन सा लगेगा भाई?
Irredeemable.
ठीक है, K D is equal to I one minus tax divided by net proceed into hundred. Debenture का फेस वैल्यू कितना है? सौ ही मानना पड़ेगा, तो सौ का सोलह परसेंट कितना होता है? सोलह रुपये। टैक्स का रेट कितना है? तो one minus point three, net proceed क्या लिखा? नाइन्टी सिक्स। कितना? इलेवन पॉइंट एक तो निकल गया हमारा। दूसरा क्या मांगा है?
Formula PD divided by net proceed into hundred. Dividend कितना है भाई? Two point two two dividend दे दिया है और डिवाइडेड बाय eighteen point five, eighteen point five ये भी दिया हुआ है इंटू हंड्रेड। अब क्या बचा एक के के का फॉर्मूला है D one T zero plus G. पहले डिविडेंड डी वन निकालना पड़ेगा। ईपीएस कब का लेना? 2020 इंटू क्या करोगे? Dividend pay out ratio. EPS कितना था? 4.72 इंटू फिफ्टी परसेंट, two point three six. T zero दिया है कि क्वेश्चन में? टी जीरो मालूम है, ग्रोथ कैसे आया निकाला, कैसे निकाला? ये तो ओरल <laughs> दिख रहा है वो तो। वो क्या था जरा बताओ। हाँ, ये ईपीएस में ग्रोथ, ईपीएस ले लीजिए। पुराना ईपीएस कितना? दो रुपए, और कितना हो गया? फोर पॉइंट सेवन टू। तो हम क्या कहते थे? टू, फिर क्या करते थे? वन प्लस जी, पावर कुछ करते थे, और कितना आता था? Four point seven two. Power में क्या आएगा? <laughs> मैं गिन लूं क्या? मैं गिन ही लेता हूँ। ये क्या है? पहले का, मतलब इसको डी जीरो रहा होगा, एक साल बाद इतना हुआ है ना, दो साल बाद, तीन साल बाद, चार साल बाद, पाँच साल बाद, छः साल, सात साल, आठ साल, नौ साल, दस क्यों आएगा? पावर में तो नौ आएगा। पहले कितना था? दो, एक साल बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद, तो वो तो नौ रुपये, नौ आएगा ना। सर दस से करेंगे तो दिक्कत है कि दस परसेंट आएगा ही नहीं, पावर नौ करोगे तभी दस परसेंट आएगा। आप इसको काउंट नहीं कर सकते।
कितना? Two one plus G power nine is equal to four point seven. तो जी इज इक्वल टू दस परसेंट, सिंपल। ये कहानी नहीं लिखोगे ना इसके बाद, पावर वावर नहीं भी लिख करोगे, सीधा दस लिख सकते हो। नहीं आना आ गया। क्या इंस्टीट्यूट ये सारा कुछ शो करता है तेरह बार ये फिर वो कुछ नहीं, वो तो सीधा उठाकर लिखता है। तो आप भी लिखो ना, जब पता अभी तो पता लगा, अगर मैं ये नहीं बोलता तो दस तो लिखते ही आप, सीधा दस लिखिए। चलो कुछ और निकलता तो क्या कर लेते, <laughs> फिर दस ही लिखते हो। तो K is equal to two point three six divided by
Four point
plus growth कितना है दस परसेंट, फाइनल आंसर। चलो जो बोला था हमने निकाल लिया, के डी निकल गया, के पी निकल गई। Marginal cost of capital when new shares are issue, no new shares. ये क्या निकला जो निकाला, ये के ई है कि के आर? आर, के आर, कॉस्ट ऑफ रिटर्न अर्निंग बोला हम, के ई क्यों लिखे उसको। अब यार वो कह रहा है कि हमें मान लो पैसों की जरूरत है, कितने रुपए की कुछ लिखा है क्या? मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल का मतलब क्या होता है? एडिशनल, एडिशनल बोले एडिशनल पैसों की जरूरत है पांच लाख, तो बताइए डब्ल्यू एस सी सी क्या आएगा, निकल सकता है? जरूरत है तो डब्ल्यू एस सी सी क्या आएगा? के डी निकल लिया आपने, के आर निकाल लिया, के पी निकाल लिया, चलो हमें क्या चाहिए? W S C C, marginal cost of capital. हमें क्या निकालना है? पॉइंट नंबर बी, मार्जिनल को मेरे साथ साथ लिखो, मुझे ऐसा लग रहा है कि आपसे ये नहीं होगा। मार्जिनल कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब weighted average cost of capital on new, ठीक है।
हाँ, हमें पैसों का अरेंजमेंट हम कहाँ से करेंगे? तीन जगह से, क्योंकि वही हमारे लिए बेस्ट। हाँ, इक्विटी या रिटर्न एक ही बात है, ठीक है। तो बताओगे कि डेट से कितने की व्यवस्था करना है आपको? वेट निकाला था ना यार कहीं ना कहीं? नहीं, वेट ये, ये वाला डेट से कितना? पॉइंट वन फाइव, किससे? प्रेफरेंस शेयर से, और इक्विटी से पॉइंट एट जीरो, ऐसा है क्या? डेट से पंद्रह परसेंट, प्रेफरेंस शेयर से पाँच परसेंट और इक्विटी से अस्सी परसेंट, ठीक है। और क्या हमको ये मालूम है केडी अभी निकाला जस्ट, कितना निकाला था केडी? Eleven point six seven percent, और केपी भी निकाला है बारह परसेंट, और केडी भी कितना निकाला है? हाँ, के आर, के आर या के ई एक ही बात, चाहे आप रिटर्न अर्निंग से करो चाहे किसी से, पंद्रह परसेंट। क्या आप को, मैं आपसे बोल रहा हूँ मुझे दस लाख रुपए की ज़रूरत है, ये डब्ल्यू एस सी सी निकाल सकते हो आराम से। अगर मैं कहता हूँ पाँच लाख रुपए की ज़रूरत है तो क्या डब्ल्यू एस सी सी निकाल सकते हो? क्या दस लाख की ज़रूरत है या पाँच लाख की, दोनों से आंसर एक ही आएगा? नहीं, मेरा काम है परसेंटेज।
तो डब्ल्यू एस सी तो अलग ही आएगा ना।
हाँ, दस लाख ले रहा, दस लाख रुपए की जरूरत है तो क्या ये तीनों का अमाउंट चेंज हो जाएगा? सोचो, सोच लो, सोच लो, सोच। पक्का? हाँ हाँ बोलो, हाँ बोलो, पर के आगे मैं सुनने के इच्छुक हूँ बिल्कुल। सर यार फिर ये कैसे हुआ, दस लाख पे भी उतना ही देना, पाँच लाख पर भी उतना देना, ऐसा लग रहा होगा आपको। भाई परसेंटेज तो उतना ही देना है आपको, दस लाख पे अमाउंट ज्यादा आएगा, पाँच लाख पे अमाउंट कम आएगा, पर परसेंटेज तो उतना ही आएगा। इस क्वेश्चन में पॉइंट नंबर टू में कोई अमाउंट दिया है क्या? नहीं दिया। क्यों नहीं दिया मालूम है? जरूरत ही नहीं। सीधा वेट मालूम है, सीधा हमको ये मालूम है, तो आंसर निकाल सकते हैं, इसलिए अमाउंट नहीं दिया। और अमाउंट दे भी देता तो भी आंसर जो निकाल रहे हो ना वही निकलता, ठीक है। ओके सर, हम अमाउंट लेकर कर सकते हो क्या? कर लीजिए, बात एक ही। W S C C fourteen point three five आ सकता है, eleven point six seven into point one five plus Twelve into point zero five, fifteen into point eight, कितना है?
Fourteen point
Fourteen point three five percent. Point number three, अभी हम ये पैसों का अरेंजमेंट कहाँ से कर रहे थे? न्यू शेयर्स इश्यू कर रहे थे कि जो हमारे पास रिटर्न, रिटर्न अर्निंग। अब पढ़ो पॉइंट नंबर थ्री, अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा पॉइंट है। Determine the amount that can be spend for capital investment. आप कहाँ पैसा लगाना चाहते हो? प्रोजेक्ट में। तो बताओ प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगाओगे? हमें न्यू शेयर्स इश्यू करना है कि नहीं करना है? नए शेयर्स इश्यू नहीं करना है। Assuming that return earning for next year's investment is 50% of earning of 2000। इस पॉइंट को पढ़ लो अच्छे से और जितना दिमाग चलाना है चला लो। ये वाला पॉइंट बहुत अच्छा है। क्या कहना चाहता है बस ये भर बता दूं। और एग्जाम में कै-, कैसे जुगाड़ लगाते, क्या सोचते, कुछ ना कुछ तो करते एग्जाम में। 2020 का उसका 50% तो हमने डिविडेंड दे दिया था, तो रिटर्न अर्निंग निकल सकता है।
हाँ, बचा हुआ फिफ्टी।
2020 का जो ईपीएस है, याद करो ईपीएस कहाँ गया, ईपीएस ये देखो, ये था ईपीएस, इसका 50% डिविडेंड दे दिया तो कुछ ना कुछ तो बचाया होगा। अच्छा ये तो एक शेयर पे है, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना? 10,000। एक काम करते हैं, सबसे पहले सुनो, पहले धीरे धीरे करते हैं। 10,000 शेयर्स है, 10,000 शेयर्स इंटू 4.72 करेंगे तो टोटल अर्निंग्स आ जाएगी। पहले वो लिखते टोटल अर्निंग्स, ठीक है। पॉइंट नंबर सी कर रहे हैं हम लोग, पॉइंट नंबर सी। 2000 कौन सा, 20 एज्यूम कर सकते हो 1 लाख शेयर्स, नंबर नहीं मिलेगा। तो यार कितना आया था बताओगे कोई? 10,000 इंटू 47,200, इसमें से रिटर्न कितना किया है? 50%, तो रिटर्न अर्निंग भी लिख लेते हैं।
Twenty seven, twenty three six hundred. ये पैसा बच्चा, ये पैसा किसका है? इक्विटी का। हाँ आप इक्विटी ही हो, आपका पैसा है। अब सुनो वो क्या बोल रहा, हम कितना प्रोजेक्ट में पैसा लगा सकते हैं, हमें नए शेयर इश्यू नहीं करना है, हमें इसी को यूज करना है। प्रोजेक्ट में कितना पैसा लगा है?
Twenty three six hundred.
दिक्कत ये है कि जब भी आप लगाओगे सिर्फ इक्विटी से पैसे नहीं लोगे। ये दो लोग भी तो हैं, आपका नाम क्या है? डेट। आप डेट, आपका नाम है इक्विटी, आपके पास है ट्वेंटी थ्री, मैं तो तीनों का एक साथ लगाऊँगा ना, और रेशो तो फिक्स है। इसका रेशो मालूम है वेट कितना? Point eight zero, point eight zero. तो अब वही तो पूछा था मैंने आपको स्टार्ट जब किया था, ये पैसा किसका है? इक्विटी का। तो इक्विटी का तो पता लग गया, यही थोड़ी लगा देंगे। जब भी आप पैसे लगाओगे आपको तीनों से व्यवस्था करना पड़ेगा। ये इसका तो हमको पता है ट्वेंटी थ्री से, और ये इसका वेट कितना है? पॉइंट एट। तो बताओ कितना पैसा लगाओगे? उनतीस हजार कैसे निकाल रहे हैं? Divided by point eight. वो पूछे ही नहीं है, पर फिर भी बताना तो अलग बात है, वो पूछा नहीं है। सर इसको अच्छे से करवाओगे कि हाँ? देखो मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये आपकी कंपनी है, आपको प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है और पैसा हमेशा तीन जगह से उठाना है। इक्विटी का हमको दिया है कितना? ट्वेंटी थ्री। इससे कितना पैसा लेना आपको? अस्सी परसेंट। बचे हुए से पूछा नहीं है उसने, पर बचे हुए से भी तो पैसा लोगे, और ये सब लेके आप प्रोजेक्ट में लगाओगे, क्योंकि शब्द लिखा है कि जो कैपिटल स्ट्रक्चर है वो ऑप्टिमम है, मतलब हमेशा आप सिर्फ इक्विटी से लेकर नहीं लगाओगे, जब भी इक्विटी का पैसा यूज करोगे तो दोनों का भी यूज करोगे। बात समझ में आ गई है? हाँ सर, इसी पॉइंट की वजह से ये क्वेश्चन करो। तो यहाँ तक हो गया था। अब बोल रहा है कि बताइए amount that can be spend for capital investment, देख लेते हैं। Amount of capital investment twenty three six hundred, जो कि कितना परसेंट है? अस्सी परसेंट या पॉइंट एट ले लीजिए, कितना? ट्वेंटी नाइन फाइव हंड्रेड। ये वाला पॉइंट बच्चों के समझ में आ ही नहीं सकता। चले आगे।
डी, फिर से निकालना है मार्जिनल Cost of Capital। जो ये रिटेन अर्निंग का है ना, आपने यूज कर लिया बोले, अब रिटेन अर्निंग का यूज करके जो लगाना था प्रोजेक्ट में लगा दिया, उसके बाद भी हमें पैसों की जरूरत है, तो क्या अब शेयर इश्यू करना पड़ेगा? हाँ, अब शेयर इश्यू करना पड़ेगा। तो अब जो शेयर इश्यू होगा वो कितने के हिसाब से होगा? 40। तो के ई निकालना पड़ेगा फिर से, बाकी के डी और के पी तो आपका निकला हुआ है, करेगा। हो गया पॉइंट नंबर डी। के ई डिविडेंड कितना था?
2.36.
2.36 डिवाइडेड बाय यहाँ 40 कर, प्लस कितना?
15 पॉइंट
15.9 पर। और हमको केपी मालूम है शायद कितना? 12, और केडी भी मालूम है कितना? 11.67%। अब हम निकाल लेते हैं weighted average Cost of Capital, ये मार्जिन वेट वही रहेगा, वो तो ऑप्टिमम है। क्या था मुझे नहीं मालूम, इंटू 11.67, 0.05 इंटू 12, 0.8 इंटू फाइनल आंसर 15 पॉइंट। आज लगा कि यार ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी, किस्मत खराब है। कौन सा क्वेश्चन कर रहे थे हम लोग? 46। पेज नंबर 68 पर आइए, पेज नंबर 68। अच्छा क्वेश्चन बता देता हूँ, क्वेश्चन नंबर 50, क्वेश्चन नंबर 50। अच्छा आर एन जी लिमिटेड वाला, इसको आर एन जी, सॉरी गलती हो गई।
नहीं, हम लोग जे
अच्छा आगे ले, 13% डिबेंचर दिया 3,60,000 मिला, 11% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और इक्विटी शेयर। क्या वेट निकाल सकते हो? और क्या ये ऑप्टिमम ऐसा लिखा रहेगा? कहीं ना कहीं तो लिखा रहेगा, which is considered to be optimum.
ये रहा लिखा है।
अच्छा वेट बताओ, टोटल 3,60,000 प्लस एक लाख बीस point, point one five, point zero five, point eight zero, वही दिया है। मार्केट प्राइस कितना दिया है? Twenty seven point seven five, ये तो पी जीरो हो गए हैं। एक्सपेक्टेड डिविडेंड कितना? 2015 का 50 परसेंट, 2015 का ईपीएस दिया रहेगा पक्का।
Two point seven.
Growth भी अनुमान लगा सकते, अनुमान तो लगा ही सकते हो। बारह परसेंट बिल्कुल सही अनुमान। डिबेंचर कितने पे इश्यू होगा? फोर्टीन परसेंट कूपन है, नाइन्टी एट, ठीक है, fourteen one minus tax divided by ninety eight. Preference share कितना है? नौ रुपये अस्सी पैसे। डिविडेंड कितना है? एक रुपये बीस पैसे। टैक्स का रेट है पचास परसेंट। और आपको क्या निकालना है? आफ्टर टैक्स सेम क्वेश्चन है क्या ये? होमवर्क क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर। हाँ दिया है, एक बार नज़र देखवा रहा हूँ कि देखो भाई आप ये इल्ज़ाम मत लगाना कि होमवर्क दे दिए हो करके, क्वेश्चन वैसे ही है, पर ये आ, इसमें आंसर दिया है। और आंसर सर आपने कहाँ से छापा होगा? मॉड्यूल से ही। पर एक बार देख लेता हूँ, मेरा जो टाइपिस्ट है वो कुछ भी कर सकता है। सही है, ठीक है, इस बार सही है। चौदह हज़ार सात सौ पचास, हाँ जी। तो ये वाला क्वेश्चन भी होमवर्क प्लीज़ कर लेना। लास्ट बैच के बच्चों ने किया नहीं था सर इतने बड़े क्वेश्चन, थोड़ी इसका थोड़ी पूछेगा, कैपिटल बजटिंग इतने बड़े बड़े चैप्टर है और इसी का पूछा। अच्छा क्वेश्चन, चलो जी, मिलियंस में क्वेश्चन करें तो ज़्यादा मजा आए। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पढ़े। शेयर कैपिटल 150 मिलियन, शेयर्स 10 का एक, रिजर्व एंड सरप्लस है, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, डिबेंचर और टर्म लोन है। टर्म लोन याद है ऐसा आया है किसी ने, पर फिर भी पता नहीं वो क्वेश्चन है कि कोई दूसरा। Debenture of ABC limited redeemable after three years, quoting at rupees ninety nine eight one point zero five. ये क्या बोल क्या रहा है, ये क्या, ये कोटिंग का मतलब कोट
जो लिस्ट होती है ना।
शेयर मार्केट में, तो ये पाँच साल बाद का प्राइस बता रहा कि पाँच साल बाद इतने में कोट होगा, तीन साल बाद का कि आज का, आज का जहां भी कोटेड शब्द आएगा मतलब आज का। तो सर ये हो गया नेट प्रोसीड्स। हाँ लिख लो, नहीं तो फोन लगाओगे फोन उठेगा नहीं मेरा।
टैक्स का रेट कितना है? Thirty five percent. Redeemable value कुछ लिखा नहीं है तो क्या मानते हैं? सौ। Current market price पर इक्विटी शेयर कितना है? साठ। तो ये क्या हो गया? P zero. Prevailing default risk free rate on ten year government of India treasury bond five. R F बोल रहा हूँ, आर एफ बोलता भाई मैं थोड़ा लंबा बोल सकता हूँ, बस बोलूँगा आर एफ ही। ये आर एफ बोल रहा है। आर एफ किस काम आता है? के ई निकालने के लिए। एवरेज मार्केट रिस्क प्रीमियम मतलब R M minus R F आठ। और चलो बीटा भी बता देते हैं हम one point one eight seven five. तो इससे क्या निकल जाएगा हमारा के ई? भाई साहब तो फिर ये क्यों दिया? जब ये दिया तो मुझे सपने में ऐसा दिखा D one divided by P zero. हाँ मार्केट वैल्यू वेट पूछ सकता है। और प्रेफरेंस शेयर के बोले रिडीम्ड होगा पाँच साल बाद, करंटली सेलिंग 98.15। समझ गया हुआ। डब्ल्यू ए सी सी निकालना किससे? और पॉइंट नंबर टू पढ़ने से पहले वन कर ही लो, टेंशन खत्म। टू बनेगा कि नहीं बनेगा भगवान ही जानता। सर ये लास्ट लास्ट चल रहा है कि हाँ जी सबसे मुश्किल क्वेश्चन चल रहे हैं। तो पहले स्पेसिफिक कॉस्ट निकालते सबका। फॉर्मूला बताऊँ? R F plus R M minus R F.
Sixteen point
Beta किधर, इधर लगाओ इधर लगाओ, कोई फर्क नहीं।
R F plus beta into
K is R F plus R M minus R F into beta. R F कितना, आर एम कितना और बीटा कितना? पंद्रह परसेंट।
तो आर एम
क्योंकि वही तो दिया मार्केट रिस्क प्रीमियम, डिफरेंस निकाल कर दे दिया। बोले यार माइनस करते बनेगा नहीं बनेगा, बोले मैं माइनस करके दे देता हूँ।
और सर मान लो हम इसको आर एम ले लेते तो खेल खत्म, पूरा ही पूरा इसी को लेके लास्ट तक बनाते तो कुछ नहीं होता।
अभी पच्चीस पॉइंट फाइव आ रहा।
हाँ पर सर केपी पे तो नंबर मिलता ना। हाँ उस पे केपी फॉर्मूला तो रिडीमेबल वाला लगेगा शायद। PD plus RB minus divided by N divided by two, last में हंड्रेड निकालोगे। केपी कितना आ रहा है?
Ten point nine point nine seven.
KD विश्वास पे लिखा कोई है किसी का केडी इतना है? सिक्स पॉइंट एट सेवन। हाँ जी
Point <laughs>
विश्वास टूट गया तो सिक्स पॉइंट एट सेवन पर
जल्दी जल्दी में
सिक्स पॉइंट एट सेवन कोशिश करो आएगा, रिलैक्स।
हंड्रेड हंड्रेड
हाँ यही तो दिक्कत।
मतलब अपना आ गया।
और सर आपने आग बंद करके बता दी। हाँ मुझे मालूम यही गलती होनी है। हाँ जी आप भी वैसे ही किया था क्या? गुड। के ई के पी के डी, चलो मैं के आर निकाल दूँ आपके लिए।
यही होगा। और ये टर्म
इतना तो मेरी नहीं, मैं एक
नहीं तो एट पॉइंट
एक चीज़ तो मैं आपको निकाल के बता देता हूँ। के आर के आर फिफ्टी
डब्ल्यू एस सी के
रिजर्व है ना यार।
पर मार्केट वैल्यू में निकालना है ना।
पर मार्केट वैल्यू पे कर रहा है ना हम लोग।
अच्छा ठीक है। I one minus tax eight point five, one minus tax का रेट कितना है भाई? पॉइंट सिक्स फाइव मतलब सिक्स पॉइंट फाइव पर, ठीक है। गलत आ गया कि फाइव पॉइंट कोई है जो डब्ल्यू एस सी से निकाल सकता है? मार्केट वैल्यू बहुत प्यार से क्वेश्चन बनाना है, जल्दबाजी में। इसको नहीं लिखेंगे, किसी ने मुझसे कहा था रिजर्व वैल्यू। हाँ मैं कहाँ गलत सही है बिल्कुल। और सर हमसे क्या गलती हुई थी, आप बुक वैल्यू लिख देते थे जल्दी से, प्लीज सोच समझ के करना, मार्केट वैल्यू लिखना। टेबल बना दूं आपके लिए? पहला आएगा कैपिटल स्ट्रक्चर, फिर अमाउंट, फिर वेट, फिर स्पेसिफिक कॉस्ट और फिर वेट इनटू स्पेसिफिक। ये वाला 8.5 है, तो देखो 150 इंटू 60, इधर कितना आएगा 100, मतलब 1 मिलियन तो ये तो दिया है, तो 1 इंटू नाइन्टी एट Point, ठीक है, हो जाएगा,
Ninety eight point one. Ninety eight point one. One four one point five seven.
हो जाएगा।
Five hundred.
और टर्म लोन का जैसे कि वैसा लिखना है, 500 का बस। हाँ मुझे उम्मीद है 13.44 ही आएगा सब, 13.4।
तो पॉइंट नंबर वन का जो डब्ल्यू एस सी सी है वो आ रहा है thirteen point four four percent. अगर मैं नहीं हूँ क्लास में मान लो, और दिल कर रहा पॉइंट नंबर टू करने का, हाँ वही पढ़ूँ और सोचो कि चलो करके देखते हैं। साढ़े सात सौ चाहिए, ट्वेंटी परसेंट डेट से और इक्विटी से बचा हुआ, इसके लिए लगेगा के डी, इसके लिए लगेगा के ई, तो कुछ इन्फॉर्मेशन देगा, के ई के लिए कुछ ना कुछ बताएगा, बीटा वगैरह कुछ ना कुछ, हाँ तो बस हो गया। और डेट के लिए दिख रहा है सौ मिलियन पर साढ़े नौ परसेंट, और कितना बचा पचास पे दस परसेंट। याद करो कल इस टाइप का किया, बन सकता है आपसे, कोशिश करो बन सकता है। हाँ जी मैम, केडी कितना निकाला? नहीं ये अमाउंट की बात कर रहे हो कि कॉस्ट की बात कर? ये तो अमाउंट है ना यार, ये डेट का है और ये इक्विटी का अमाउंट। बस मुझे के ई और के डी निकाल दीजिए, इतना निकाल दो तो डब्ल्यू सी सी मैं भी बता सकता हूँ। के डी कितना बोल रहा है? Six point eight, fourteen point eight five W S निकालो, तब तक मेरा सहारा लो। के ई तो पहले के ई निकाल लो, के ई सत्रह आना चाहिए, R F plus R F minus R F into beta. अब के डी कैसे निकलेगा सर?
केडी अपन नाइन पॉइंट फाइव लेंगे।
इंटरेस्ट का अमाउंट निकाल लेते हैं। हाँ कोई फर्क, डेट का मतलब हमेशा डिबेंचर नहीं होता, टर्म लोन बोला था, टर्म लोन ले लीजिए। सिक्स पॉइंट टू एट, देखो यार सौ मिलियन पे साढ़े नौ परसेंट, तो नाइन पॉइंट फाइव मिलियन ये हो गया, प्लस पचास पे दस परसेंट मतलब पाँच, तो टोटल मिलाकर कितना हो गया? Fourteen point five million, one minus tax, tax का कितना है, और टोटल कितना रेज कर रहे हो? एक सौ पचास इंटू हंड्रेड कर देना, सिक्स पॉइंट टू एट।
सर नहीं चाहिए।
अरे वाह।
अब बनाने जा रहे हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 56। पढ़ते हैं। लिखा Navya corporation capital structure, debt से कितना बोल रहा है 40% और 60% कहाँ से, इक्विटी। The company is presently considering बहुत सारे alternative investment proposal less than 20 lakhs, ठीक है। The corporation always raise the required fund without disturbing its present debt. मतलब जब भी पैसे लगेंगे डेट से कितना उठाओगे, 40% और इक्विटी से कितना, 60%। हमेशा ये याद रखना, डेट से 40। और बोल रहा है अगर 2 लाख तक है प्रोजेक्ट का कॉस्ट तो कॉस्ट ऑफ डेट है 10 और ये है 12। अगर 2 से 5 लाख है तो 11 और 13, 5 से 10 लाख में 12 और 14, और 10 से 20 लाख में 13, 14.5। टैक्स का रेट कितना है? टैक्स का रेट दिया क्यों? हाँ तो टैक्स का रेट क्यों दिया?
निकाल के दी।
अगर आपका कहना है कि सर केडी निकाल के दिए तो टैक्स को उड़ा दो, फिर कोई इरेलीवेंट हो। पर अगर आप मान रहे हो कि cost of debt pre tax है, ठीक, आपकी मर्जी, मैं कम मना कर रहा हूँ, पर टैक्स का रेट दिया है, या तो इसको पोस्ट टैक्स मान रहे हो तो खेल खत्म हो गए। अगर ये जो है आफ्टर टैक्स है फिर तो ये टैक्स का कोई यूज नहीं है, पर इसको आप बिफोर टैक्स मान रहे हो तो इसमें से 1 माइनस टैक्स करना पड़ेगा। आपका दिल क्या बोल रहा है? दिल सच सच बताना, मतलब इसको, इसको हटा देता हूँ, देखो ऐसा बोल रहे जैसे आगे बढ़ लेते हैं।
कि आफ्टर टैक्स है वो।
कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकालना मतलब W S C C, project X और प्रोजेक्ट वाई। प्रोजेक्ट एक्स में कितना पैसा लगा? साढ़े छह लाख। साढ़े छह लाख मतलब किधर जाएगा ये, किस किस के बीच में?
ठीक है। और कितना कितना डेट से कितना रखना है आपको हमेशा फोर्टी परसेंट और इक्विटी से कितना रखना है साठ परसेंट। और अगर प्रोजेक्ट वाई जिसका कॉस्ट है चौदह लाख तो फिर से डब्ल्यू एस सी सी, दोनों प्रोजेक्ट का डब्ल्यू एस सी सी निकालना। निकाले। सवाल बस इतना है अभी भी, टैक्स का क्या करें? अगर टैक्स का कुछ नहीं करना तो कुछ इसको बिफोर टैक्स लिया है इंस्टीट्यूट। हाँ जी, it is assumed that cost of debt given is before tax. तो सबसे पहले जो बात करते हैं हम प्रोजेक्ट एक्स, सबसे पहले निकाल लेते हैं हम लोग प्रोजेक्ट का कॉस्ट कितना है भाई, साढ़े छः लाख। पहले क्या निकाल रहे हैं हम लोग, केडी फॉर्मूला मालूम है, I one minus tax. इसको मैं बिफोर टैक्स मान रहा हूँ, आई मान रहा हूँ, बारह वन माइनस पॉइंट फाइव तो कितना जाएगा, थ्री परसेंट। और के ई तो दिया हुआ है कितना, फोर्टीन परसेंट। ये दिए, ये दिए। कुछ कहना चाहते हो? हाँ पक्का कहोगे? उनका ये कहना है कि सर साढ़े छः लाख है तो शुरू में दो लाख तक दस परसेंट लगेगा, ऐसे ही था ना?
मैं तो कुछ और ही
अच्छा हाँ हाँ
इस
हाँ
तो टू पॉइंट सिक्स
हाँ, ये तो हमने सोची थी, साढ़े छः लाख का फोर्टी परसेंट निकालो कितना।
टू पॉइंट
तो सर डेट तो एक्चुअल में कितना है, टू पॉइंट सिक्स लाख, तो वो किधर आएगा? ये वाला
पहले उसमें टेन परसेंट पॉइंट सिक्स।
तो यहाँ कोई डेट लिखा है कि ये तो प्रोजेक्ट कॉस्ट लिखा है। सर बात खत्म हो गई क्या? हाँ से पूरी बात खत्म हो गई। यहाँ प्रोजेक्ट का कॉस्ट लिखा हुआ है, डेट नहीं लिखा। <laughs> ठीक है, ओके सर। तो एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं सोचना है, सीधा तो दिया है वो उठा के कर देना, काम करता। तो sir W S C C six into कितना वेट है भाई, point four plus fourteen into equity कितना है, point six, ten point eight zero पर आंसर दिया है कि वाह इस बार तो सही आंसर दिया वो टेन पॉइंट एट। सर हम टेबल बना के करें कितना मजा आएगा, बना लो <laughs> अगर दिल कर रहा है तो बना सकते। साढ़े छः लाख को बांट देना। अभी सिर्फ क्या हुआ प्रोजेक्ट एक्स, अब कर रहे हो वाई, वाई कितने का है, किधर जाएगा ये, ये वाला आएगा, निकालो पहले इसको आफ्टर टैक्स करना। तेरह का आधा कितना होता है, साढ़े छः, तो six point five into point four और fourteen point five into point six, eleven point three percent. Question simple था, कुछ नहीं था क्वेश्चन में, पर क्या बनता ये, इसको डेट समझ लेते। अच्छा ये क्वेश्चन चैप्टर की बात कर रहे हैं, चैप्टर खत्म होगा तो आपकी क्लास भी और हो जाएगी, क्या बात। यहाँ तक सबका हो चुका है क्या? अब भाई प्रोजेक्ट एक्स से कितना पैसा, अगर हम प्रोजेक्ट एक्स से पैसा उठाते हैं तो कॉस्ट कितना पड़ रहा है, टेन पॉइंट एट प्रोजेक्ट एक्स के लिए, और प्रोजेक्ट वाई के लिए कितना पड़ रहा है, इलेवन पॉइंट थ्री। हम कमाएँगे कितना? If a project is expected to give after tax return दस परसेंट कमाएँगे, तो बताइए कौन सा प्रोजेक्ट एक्सेप्ट, सोचो। हाँ मतलब वो रिटर्न ही होगा I R R. कितना कमाएँगे, दस। पैसा उठाने पे कितना कॉस्ट पड़ रहा है, टेन पॉइंट एट, इलेवन पॉइंट, तो कौन सा वाला करेंगे? बस यही तो लिखना। हाँ कुछ थोड़ी ना है यार, यार
कोई एक चीज करना ही पड़ेगा।
रिटर्न से कम है ना।
प्रॉब्लम बस एक ही एक्स्ट्रा सोच रहे हो, मत सोचो यार, सिंपल है।
मुझे लगा कोई एक करना ही पड़ेगा।
दोनों नहीं करेंगे, खत्म। Since both project Cost of capital, हाँ सही बोले, सही है।
ये I R R तो ज़्यादा है। हाँ।
तो लिख लेते since cost of capital is greater than IRR, hence both project should be rejected. बस खत्म होने वाला है चैप्टर। कितने क्वेश्चन है आज का टारगेट? एक, इसको तो ऐसे ही समझा दूँगा, और ये बस तीन क्वेश्चन के बाद क्लास ओवर हो जाएगी और चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। है पिक्चर में, है पिक्चर। एग्जाम्पल लिखोगे, एग्जाम्पल एक, P one P four P zero rupees fifty, rotation cost is five, growth नहीं है मान लो, ठीक है, के और के आर। एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछूँ, रुक जाओ पहले कैलकुलेशन से, के ई ज़्यादा आएगा कि के आर ज़्यादा आएगा?
चार सात
स्वाभाविक बात है ना, कैलकुलेट।
जैसे कम हो जाएगा।
एट पॉइंट एट एट और एट।
एट पॉइंट एट एट और एट।
तो जैसा कि आपने कहा था के आर ज़्यादा आएगा, के आर ज़्यादा आया। <laughs> के आर क्यों ज़्यादा आएगा ना यार, कंपनी का तो कॉस्ट बच रहा है, फ्लोटेशन कॉस्ट। के ई कितना आया?
एट नाइन और के आर कितना? और के आर कम आने की वजह क्या है? फ्लोटेशन कॉस्ट कंपनी को शेयर्स इश्यू करना ही पड़ रहा है, उससे फायदा है। अब हमें परसेंटेज में बताओगे फ्लोटेशन कॉस्ट कितना परसेंटेज है? ब्रोकरेज बोल तो फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी, दस परसेंट। एग्जाम्पल टू, यही कितना आया था? एट नाइन। और फ्लोटेशन कॉस्ट को मैं यहाँ ब्रोकरेज, ब्रोकरेज कितना था? दस परसेंट। तो के आर कितना आया? Question mark. Get hmm it means K R निकालने का और एक फॉर्मूला है। हाँ, के नहीं इंटू वन माइनस ब्रोकरेज, समझ गए हो ना? और एक चीज बताना, into one minus personal tax, one minus dividend tax, personal tax. Sir ये भी समझा दोगे? समझा दूँगा, बस अभी इतनी बात रखो। अगर ब्रोकरेज दिया, वन माइनस पर्सनल टैक्स दिया, सॉरी ये वन माइनस ब्रोकरेज समझ में आ गया ना यार, ठीक है। वैसे ही टैक्स काटने के बाद कितना कॉस्ट बढ़ेगा वो आपको, डिविडेंड पे क्या टैक्स लगता है? टैक्स लगता है, वो चीज़ आपको समझानी है। बाकी इस फॉर्मूले, अच्छा ब्रोकरेज नहीं दिया, पर्सनल टैक्स दिया तो क्या करोगे? यही वन माइनस पर्सनल टैक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर, तो पर्सनल टैक्स समझाना, वो समझा दूँगा, पर उसके चक्कर में, कॉन्सेप्ट के चक्कर में मेन मुद्दे पे से ना भटक जाओ, पहले इस पे आ जाते। क्वेश्चन नंबर फोर, सर कौन कौन से क्वेश्चन बच्चे मुझे अच्छे से पता है, आप बिल्कुल चिंता ना करें कि कौन कौन सा करवाना, कैसे करवाना। पढ़ो एक बार क्वेश्चन को। रिटर्न अर्निंग कितना है? साढ़े सात lakh. Expected rate of return to equity shareholder if they had invested the fund elsewhere ten percent. क्या कहना चाहते? कहीं और लगाते शेयर होल्डर तो कितना चाह रहे थे? दस परसेंट। इसका मतलब सर ये के ही हो गए, इसको के ही बोलते। कहीं और लगा रहे थे तो कितना कमाते? दस। तो हमसे भी कितना चाहते? दस।
क्या ब्रोकरेज दिया है, क्या पर्सनल टैक्स दिया है? ये share holder comes personal tax, corporate tax नहीं है, थर्टी परसेंट। क्या कॉस्ट ऑफ रिटर्न अर्निंग निकाल सकते हो? के आर का फॉर्मूला है के ई वन माइनस ब्रोकरेज और one minus personal. Final answer बोलो जल्दी। कितना? सिक्स पॉइंट सेवन। आंसर क्या दिया?
Sir in
नहीं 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 नहीं, मतलब ये तो दोनों दिए है ना, तो सुनो सुनो सीधा सीधा कर लेना। दस into point nine seven into point seven, six point seven nine, ठीक है।
एक साथ है, एक साथ है।
अगर दोनों दिया तो दोनों आपको इंटू करना पड़ेगा, ठीक है। अब ये तो किसी को डाउट नहीं आ रहा कि सर पहले ये लिखना है कि पहले ये लिखना है, आंसर तो वही है। पर्सनल टैक्स डिविडेंड टैक्स के विषय में अभी मैंने लेक्चर नहीं दिया है, वो लेक्चर दे दूँगा। अभी मेन मुद्दे की बात है, ये आएगा, उस चक्कर में मेरे दो क्वेश्चन ना रह जाए, दो क्वेश्चन चैप्टर तो खत्म करो। इसका यूज बहुत कम है इस क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन जिसकी आप बात कर रहे हैं। इसके बाद सिर्फ एक ही क्वेश्चन बस, वाह खत्म लेक्चर। चल इसकी बात करें, और ये देखा देखा लग रहा होगा। <laughs> इक्विटी शेयर कितना दिया है? सौ का एक, ठीक है। एक बार सोचते तो कैसे बन सकता है क्वेश्चन। प्रेफरेंस शेयर दिया है और शब्द क्या दिया है और नीचे क्या लिखा होगा इसका? नहीं, क्यूमुलेटिव से तो कोई फर्क नहीं पड़ता। ग्यारह परसेंट डिबेंचर और रिटर्न अर्निंग है, और हमको ये देखना पड़ेगा रिटर्न अर्निंग का कुछ नहीं दिया, मतलब हो सकता है कि मार्केट वैल्यू को बांटना पड़ सकता है अगर के ई और के आर अलग अलग आएगा, और पर्सनल टैक्स या शेयर होल्डर टैक्स दिया तो अलग अलग ही आएगा।
अगर रोटेशन
करंट मार्केट प्राइस कितना दिया है दोस्तों? लास्ट ईयर शब्द लिखा है, कितना परसेंट? किसका निकालोगे?
ट्वेंटी परसेंट किसका निकालो? दो सौ का क्यों? पच्चीस, सौ का पच्चीस परसेंट ना यार, कभी भी डिविडेंड फेस वैल्यू का दिया जाएगा तो सौ का पच्चीस परसेंट पच्चीस रुपए, पच्चीस रुपए क्या आया?
D zero.
D zero. क्या ग्रोथ रेट दिया है? पाँच परसेंट, वाह। कॉर्पोरेट टैक्स दिया thirty percent and share holder personal income tax rate दिया है twenty percent. Cost of capital निकालना है, डब्ल्यू सी सी निकालना है, बुक वैल्यू से डब्ल्यू सी सी निकालना है। मार्केट क्वेश्चन में कुछ दम नहीं है वैसे, लेकिन मुझे के ई लगेगा, के आर लगेगा, के पी लगेगा और के डी लगेगा। और कहीं भी रिडेम्पशन वाली बात लिखी है क्या? नहीं। तो एक बार रफली कैलकुलेट ऐसे के ई तो बता ही सकते हो, पहले के ई बता। के ई, के ई, के ई, के ई, के ई, twenty five into one point zero five divided by दो सौ plus point zero five
Eighteen point
plus, uh, growth rate किया था क्या? पच्चीस into one point zero five divided by दो सौ प्लस eighteen point one two five. कोई के आर बता सकता है? Two point eight, fourteen, fourteen point five. क्या कोई के पी बता सकता है? चलो मत बताओ, मैं ही लिख देता हूँ। नौ परसेंट। क्या कोई के डी बता सकता है? पॉइंट सेवन। क्या अब बन सकता है क्वेश्चन? तो बन ही सकता है। Work
Point six.
W S C C, W S C C आप घर में कर सकते हो। कितना आया? सेवन पॉइंट। अच्छा, के डी बता रहे थे क्या?
डी बता।
चलो लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का और इस चैप्टर का। दो क्वेश्चन और है क्या?
पहले ट्वेंटी, नहीं नहीं नहीं, होमवर्क दूँगा एक बार पढ़ने के बाद दूँगा, क्या बात कर। पहले ट्वेंटी सेवन कर लेते हैं, जान निकल जाएगी ट्वेंटी सेवन करने में, बिल्कुल ध्यान से निकल। और सर ऐसे क्वेश्चन क्या हमारे मॉड्यूल में है? हाँ जी, नहीं होते तो मैं उड़ा देता इस क्वेश्चन को। आपके मॉड्यूल में मिलेगा T Y K seven, page number seven point seven seven, four point seven, ठीक है। पेज नंबर से क्या टी वाई के इम्पोर्टेंट, क्योंकि फिर चेंज कराऊँगा तो जान ले लोगे अब, है ना। टी वाई के सेवन, पेज नंबर फोर पॉइंट फोर सेवन, ठीक ठीक। चलो जी, इस क्वेश्चन को करते हैं। और इसमें दिख रहा है आपको इतना बड़ा क्वेश्चन है और टेबल भी जबरदस्त दे रखा है। दस नंबर का क्वेश्चन एग्जाम में भी आया हुआ, मॉड्यूल में भी डाला हुआ, तो करना तो पड़ेगा भाई। कन्वर्टिबल डिबेंचर समझे, समझते हो क्या होता है कन्वर्टिबल डिबेंचर्स? मतलब शेयर्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। पंद्रह परसेंट का मतलब क्या समझते हो? इंटरेस्ट कितना दिया है? सौ, तो सौ का पंद्रह परसेंट कितना होता है? पंद्रह रुपए। एक चीज तो मिल गई हमको पंद्रह रुपए। मैच्योरिटी पीरियड कितना है? छह साल। चलो तो ये रिडीमेबल वाला है। On maturity each debenture will be converted into two shares, ठीक है। तो छह साल बाद हम डिबेंचर्स को शेयर्स में कन्वर्ट करेंगे और शेयर्स को हो सकता है बेच दे, पैसा कितना मिलेगा ये डिबेंचर को हम अगर कन्वर्ट करते हैं तो हमको शेयर्स मिलता, तो अमाउंट तो पता लग जाएगा। अगर मान लो छह साल बाद शेयर की कीमत है, मान लो मान लो मान लो आ, दो शेयर्स मान लो है फिफ्टी सिक्स, तो डिबेंचर की वैल्यू छह साल बाद क्या होगी, जिसको आप रिडीमेबल वैल्यू रिडीम ही तो कर रहे हैं, आप डिबेंचर दे रहे हैं बदले में शेयर्स ले रहे हैं, और छह साल बाद शेयर का प्राइस कितना फिफ्टी सिक्स, तो एक डिबेंचर के बदले में कितने रुपए के शेयर्स मिले, छप्पन इंटू दो। इतनी बात समझ में आ रही है। हम छह साल तक इंटरेस्ट लेंगे और छह साल बाद जो डिबेंचर है उसको देके बदले में शेयर्स ले लेंगे, और एक डिबेंचर पे कितना शेयर मिलेगा, दो, और एक शेयर का प्राइस कहाँ है फिफ्टी सिक्स। बुक में लिखना मत फिफ्टी सिक्स, नहीं तो फिर कहोगे कहाँ से आया, मन से लिखा था ये एग्जाम्पल। रिस्क फ्री रेट कितना है टेन आर एम, और कुछ बच्चे इसको आर एम लिखते हैं, R M minus R M, और बीटा भी दिया है, thank God एक नंबर तो कहीं नहीं गया, ठीक, यही तो निकल ही जाएगा। पैड लिखा है, हे भगवान, अब पैड भी लिखा है ना फॉर्मूला। आप तो, आप तो बहुत, जब मैं पढ़ा रहा था ना तो मैं बोलता था पिछले बैच के बच्चे पूछते थे कि सर सी ए पी एम वाला लगाना है कि वो लगाना है, याद है? तो आप बोलते थे सर वो तो कोई भी बता देगा, जो इन्फॉर्मेशन होगी उसके हिसाब से ये लो, तो ये भी दे दिया। और पैड शब्द लिखा मतलब डी जीरो।
देखते पांच साल पहले <laughs> कितना था? दस, और अभी डिविडेंड कितना हो गया? तो इससे कुछ निकल सकता है जी। फ्लोटेशन कॉस्ट कितना है? पाँच परसेंट। प्रॉब्लम तो यही है ना, <laughs> पी जीरो नहीं दिया है। गुड, अब कुछ सोचेंगे, सोचेंगे उस समय। अब प्रेफरेंस शेयर के विषय में बोला पाँच percent preference shares of rupees hundred each at a premium of ten percent, मतलब ये इश्यू कर रहा है, तो नेट प्रोसीड कितना होगा? एक सौ दस है ना यार, सौ रुपए का है, और रिडीम्ड किस पे कर रहा है? पार में। फ्लोटेशन कॉस्ट कितना है? सिक्स परसेंट, और किसका? इश्यू अमाउंट, क्योंकि आप कुछ भी कर सकते हो उनको मालूम है। टैक्स का रेट है फोर्टी परसेंट। और बोले डब्ल्यू सी सी मत निकालो, आप में दम ही नहीं है। बोले भाई सुनो, सिर्फ के डी निकाल लो और के पी निकालो। क्या निकालने के लिए बोला है? के डी। कौन सी मेथड? अप्रोक्सीमेशन मेथड। ये क्या है सर, पहली बार सुन रहा। याद करो केडी निकालने का एक फॉर्मूला था, I one minus tax plus R V minus N P divided by ऐसा कुछ, और यहाँ करते थे। और एक और फॉर्मूला था, वो वाला नहीं, ट्रायल एंड एरर करते थे, पहले आठ परसेंट से डिस्काउंटिंग करते थे, फिर दस परसेंट से, Y T M method, Y T M method, Y T M method.
वो तो Y T M.
इन दोनों में से एक अप्रोक्सीमेशन कहलाता है। ये वाला अप्रोक्सीमेशन है, ये बिल्कुल सही है। क्यों है, क्यों है, क्यों है? सुनो सुनो सुनो, हम डिबेंचर खरीदते हैं, इंटरेस्ट कब मिलता है? हर साल। ये क्या चीज था यार? नेट प्रोसीड डिफरेंस। मैं कह रहा हूं कि आज मैंने मान लो लगाया सौ, आज सौ लगाया और रिडीम्ड होगा एक सौ बीस पे या एक सौ बारह, एक सौ पंद्रह रुपए पे, तो डिफरेंस कितना आ रहा है? पंद्रह रुपए। कब? आज तो सौ लगा रहा है, एक सौ पंद्रह मिलेगा कब?
पाँच।
पांच साल बाद। तो जो भी एक्स्ट्रा मिल रहा है पंद्रह कब मिल रहा है?
पाँच सात।
पांच साल बाद मिल रहा है। लेकिन हम पंद्रह डिवाइडेड बाय पांच करते थे तो कितना होता था? तीन। और आप क्या बोलते थे, हर साल कितना मिलेगा?
तीन तीन।
बेवकूफी वाली बात, हर साल कहाँ तीन मिल रहा है, जो मिलेगा वो तो लास्ट में मिलेगा। इसलिए कहा यार हम अप्रोक्सीमेट लेते हैं, इसको बोलते हैं अप्रोक्सीमेट, ठीक है। तो इसको बोलते हैं सीए फाइनल में इसको बोलते हैं अप्रोक्सीमेट वाईटीएम बोला जाता है। और ये कौन सा है? ये है एक्चुअल वाईटीएम। और आपसे क्या बोल रहा है ये? तो सीधा बोल देता ना केडी निकालो करके, ठीक।
अब बोले केपी, केपी में तो हमको मालूम है पीडी वन माइनस नहीं पीडी, और वो यहाँ बोलता नहीं नहीं क्या बात करो, यहाँ लगा वाईटीएम मेथड। सर डिस्काउंटिंग रेट कहाँ, कौन कौन सा रेट, बोले हम दे रहे हैं ना, ये दिया है डिस्काउंटिंग रेट, ठीक, जो लगेगा वो यूज कर लेना, और यहाँ फैक्टर से मल्टीप्लाई करना। वाईटीएम वाला मेथड में तो दो रेट लगेगा आपको। चलो जी काम करते हैं। तो पहले क्या निकाल रहे हैं, केडी निकाल लेते हैं। के ई मांगा नहीं है तो हम बेकार में दिमाग चला रहे थे क्या करेंगे, सी ए पी एम यूज करेंगे क्या करेंगे, और हम तो ग्रोथ भी निकालने को तैयार हो गए थे, पता नहीं पता नहीं है क्यों दिमाग चला, सोच में पड़े हुए क्या किया है, कुछ ना कुछ तो खेल हो गया ऐसा तो। <laughs> तो केडी आई, इसको कौन सा मेथड बोलते हैं, अप्रोक्सीमेशन। ठीक, one minus tax plus RV minus NP by N और RV plus P divide by, इसके बाद कर लोगे इंटरेस्ट का बोलोगे भाई पंद्रह, चलो एक तो लिख पाए हम पंद्रह, one minus point four, thank God आधा काम हो चुका। आरवी क्यों आगे जाके शेयर्स में कन्वर्ट होगा, कितने शेयर्स मिलेंगे, दो, एक शेयर कितने का, कब का प्राइस, आज का नहीं, छह साल बाद शेयर का प्राइस क्या होगा। सुनो सुनो मेरी बात अभी अभी अच्छे से सुनो। जैसे हम यहाँ क्या निकालते हैं, पी जीरो, डिविडेंड कब का लेते हैं, एक साल बाद का, तो मुझे कब का प्राइस निकालना पड़ेगा, पी सिक्स, तो डिविडेंड कब का लेना पड़ेगा, बी सेवन, और अभी डिविडेंड कितना है, पैड है, एक साल बाद का डिविडेंड, दो साल बाद का, तीन साल बाद का, चार साल बाद का, पांच साल बाद का, छह साल, सात साल बाद का डी सेवन निकाल सकते हो, याद करो निकालते थे। हाँ सर ग्रोथ बढ़ाते जाएंगे हम, ग्रोथ कितना है, कौन सा, हाँ आर एफ, हाँ लग जाएगा उससे तो के ही में क्या काम आएगा, हमें तो प्राइस चाहिए।
सुनो ना, सुनो, सुनो। कौन सी, कौन सी मेथड से और इतना बड़ा के ही कैसे आ गया यार? <laughs> थर्टी टू पॉइंट फाइव ज्यादा होता है, इतना तो कहीं नहीं मिलने वाला मार्केट में। हो सकता है आ जाए, मुझे नहीं मालूम। एटीन इंटू कर दिया है क्या? आ सकता है, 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 आ सकता है। अभी सुनो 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 भाई, सुनो सुनो, मुद्दे की बात है जो है वो पहले। पहला काम है कि मुझे क्या चाहिए, रिडीमेबल वैल्यू। और रिडीमेबल वैल्यू कब आएगी? जब हम डिबेंचर को रिडीम्ड करेंगे तो बदले में हमको कितने शेयर्स मिलेंगे? दो शेयर्स। दो शेयर्स तो मालूम है, पर शेयर कितने का है ये नहीं मालूम। तो इसके लिए हमको शेयर का प्राइस निकालना पड़ेगा। कब का? छः साल बाद का। ठीक है, तो अब लिखो एक वर्किंग, लास्ट में करवा रहा हूँ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है तो कुछ तो दम होगा क्वेश्चन। सर छोड़ सकते हैं क्या, आपके मॉड्यूल का है? तो वर्किंग नोट पर वन हम निकालने जा रहे हैं रिडीमेबल वैल्यू। उसके लिए हमको प्राइस ऑफ शेयर चाहिए एट द एंड ऑफ कौन सी ईयर का चाहिए? Six year, that is P six. तो उसके लिए चाहिए हमको डी। पहले पी सिक्स का फॉर्मूला लिख दूं क्या आपके लिए? सर पी सिक्स का फॉर्मूला हो गया P seven divided by K E minus G. ये फॉर्मूला मैं पहले लिखवा चुका हूँ। तो अब वन बाय वन काम करते हैं। सबसे पहले जी निकालते हैं, ग्रोथ रेट। पहले कितना था यार, डिविडेंड चेक करो, पाँच साल पहले था दस, अब है twelve point seven six. Growth rate तो निकल जाएगा टेन, वन प्लस जी पावर क्या जाएगा फाइव, और यहाँ कितना आ गया ट्वेल्व पॉइंट सिक्स के seven six,
Seven six.
Seven six.
तो G is equal to five percent. आपका के ई कितना निकला था? थर्टी टू पॉइंट फाइव। तो जी कैसे पता लगा लिया था?
आर एफ आर एम से निकाला ना।
अच्छा, सी ए पी एम को यूज। ठीक है सर, ये तो निकल गया, ग्रोथ हो गया। अब के ई भी निकाल ले क्या? चलो मैं भी सी ए पी एम यूज कर रहा हूँ। R F plus R M minus R F beta. R F कितना है? दस plus R M minus R F कितना है? अठारह। बीटा कितना है? आंसर कितना आ गया? दो बार फाइव। <laughs> अभी क्या बचा बस?
Zero D Seven.
D seven. तो डी सेवन अभी का डिविडेंड मालूम है क्या? ट्वेल्व पॉइंट सेवन सिक्स है ना भाई? एक साल बाद, दो साल बाद, मतलब पावर सेवन कर लेते हैं। ग्रोथ तो मालूम है one point zero five power seven. कितने परसेंट का ग्रोथ है? पाँच परसेंट का। ये वाला one point four zero seven, तो twelve, twelve point seven six into one point four zero seven, seventeen point nine four. अच्छा कर क्या रहे हो आप लोग यार?
Nine five.
इंस्टीट्यूट कहता है मैं दे रहा हूँ ना यार, क्यों टेंशन ले रहे हैं। तो उसने पाँच परसेंट का फ्यूचर वैल्यू फैक्टर दे दिया है सात साल का, तो सीधा उठाकर वो लिख दीजिए one point four zero seven. तो ये वन पॉइंट टेबल दिया इंपॉर्टेंट नहीं है, देखेंगे कैसे इंपॉर्टेंट। अब इसमें इतना वैसे दिमाग घूम रहा है, अब उसको क्या देखे one point four zero तो सेवनटीन पॉइंट नाइन फोर। अब क्या पी जीरो निकल सकता है? पी जीरो नहीं, P six, P six seventeen point nine four, यही मालूम है क्या? Point three two five, growth rate कितना है? Point zero five,
Fifty five sixty five point two seven.
Sixty five point two seven two eight, sixty five point two eight. अब क्या जाएगा? रिडीमेबल वैल्यू। एक शेयर की कीमत कितना है? छह साल बाद कितने शेयर्स मिलेंगे? दो।
दो।
तो sixty five point two eight into दो,
One thirty.
बस हो गया अब तो काम। One thirty five point one three zero point five six minus, पक्का तो प्रेफरेंस का है मतलब नाइन्टी फाइव, फ्लोटेशन कॉस्ट है पाँच, कितने साल? छः साल, डिवाइडेड बाय टू, तीन पॉइंट टू फोर, बिना कैलकुलेटर के।
Two four. Sir आप तो देखकर छाप रहे हो। हाँ मैं क्या वेट कर <laughs> क्या क्वेश्चन खत्म हो गए? चलो हिम्मत दिखाते हैं, पाँच मिनट में उड़ाते हैं। नहीं नहीं लायक नहीं हो आप। वाईटीएम मेथड से क्या निकालना है? केपी, जो कि आपको याद नहीं हो। सबसे पहले आज पैसा प्रेफरेंस शेयर्स में कितना लग रहा है? नहीं, 110 भी नहीं, one zero one zero three point four लग रहा है, मतलब कंपनी को नेट मिल रहा है। कंपनी को देना भी पड़ेगा हर साल। कितना? सौ रुपए का पाँच परसेंट, पाँच रुपए टैक्स का तो चक्कर ही नहीं, पाँच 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 कितना साल तक? और पांचवें साल में कितना मिलेगा? सौ। रिडीमेबल एट पार है, सौ मिलेगा। तो उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाले जो आना चाहिए, कितना? एक सौ। पहले नेट प्रोसीड निकाल लेते, पहले नेट प्रोसीड लेते, मतलब आज का प्राइस निकाल लेते। हम्म, हम निकाल रहे हैं कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस। कॉस्ट पहले कंपनी को नेट कितना मिलेगा? नेट आ, कितने का डिबेंचर है? सौ, और प्रीमियम पर इश्यू कर रहा है one point one zero, minus क्या करोगे? फ्लोटेशन कॉस्ट कितना परसेंट? मतलब छः रुपये, एक सौ दस का सिक्स पॉइंट नहीं सिक्स परसेंट। तो बताओ नेट कितना मिला कंपनी को? One zero three point four. अब किस रेट से डिस्काउंटिंग करें कि हमारा one zero three point four आ जाए? टेन परसेंट ले सकते हैं, दिक्कत नहीं है, पर एक बार रेट देख लेते टेबल में, क्या कौन सा दिया है जरा देख लेते हैं। मैं भी तो देखूं आपको देखना आता है कि नहीं। पाँच तीन तीन पाँच, मतलब सर ये भाई ये फ्यूचर वैल्यू है और ये प्रेजेंट वैल्यू। तो यार ध्यान से देखो तो दिया क्या है, पाँच दिया है, तीन दिया है, और अगर देखोगे तो इधर भी देखोगे तो यहाँ तो यहाँ से इस तरफ रेट दिया है। मतलब यहाँ की अगर बात करो तो आपको क्या दिख रहा है, पाँच और तीन। एक काम करते पाँच से करते, स्टार्ट पाँच से करते।
तो चलो सबसे पहला क्या रेट ले ले, पाँच परसेंट। टारगेट क्या है, प्रेजेंट वैल्यू कितना आना चाहिए, थ्री पॉइंट फोर। तो देखते हैं कितना सा हर साल मिलेगा, पाँच रुपये कितने साल तक। तो प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर पाँच परसेंट दस साल, दसवें साल में कितना मिलेगा, सौ इंटू प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर पाँच परसेंट के हिसाब से दसवां साल। फैक्टर दिया है शायद, देख लेना। पाँच का फैक्टर बताओ, प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर दसवें साल का
टेंथ का
एन्युटी फैक्टर
annuity factor seven point seven two three. Sir आप एक बार चेक कर लो ना, पाँच परसेंट के हिसाब से सेवन पॉइंट टू टू, ठीक है चल जाएगा।
अरे
यार ऐसा है।
हाँ मैं तो सोच रहा आप देख कर बता रहे हो। <laughs> यहाँ कितना आ गया, seven point seven five two plus सौ इंटू, अच्छा सेवन टू टू और सौ into point six one four. भगवान से प्रार्थना करो कि वन जीरो आ जाए, जो कि सुनेगा नहीं भगवान। कितना,
hundred.
Hundred point zero one, चलो हंड्रेड, बस हंड्रेड। पर लाना कितना है, एक सौ तीन। तो अब रेट दूसरा लेना पड़ेगा, कम की ज़्यादा, तीन परसेंट। तीन परसेंट का फैक्टर बोलो, eight point five three zero plus सौ into seven four four one one seven point zero five, दोनों के बीच में है। तो पाँच परसेंट पे कितना आया भाई, हंड्रेड। और तीन परसेंट, पहले तीन ले ले क्या, नहीं आपका मैं माइनस में जाऊंगा फिर चल जाएगा ना।
चलेगा।
हाँ मैं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप कंफ्यूज मत होना। तीन परसेंट तो यहाँ कितना आ गया, एक सौ सत्रह पॉइंट जीरो फाइव। तो कितने परसेंट का डिफरेंस है इधर, दो, इधर आ गया सेवनटीन पॉइंट जीरो फाइव, जबकि मुझे चाहिए एक सौ तीन। डिफरेंस कितना, थ्री पॉइंट फोर जीरो, तो कितना five minus two point seventeen point into three point four zero minus, सही है, four point six zero two percent. बेहतरीन क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना जान निकल जाएगी बच्चे। ओके, आज नॉन स्टॉप पढ़ा हमने, हालांकि डेढ़ घंटे पढ़ा, ठीक है, पर चलो ठीक है, इफेक्टिव पढ़ाई हुई। क्लास ओवर कर रहे हैं और कल से स्टार्ट करेंगे कैपिटल स्ट्रक्चर, वो तो बहुत सिंपल चैप्टर।